अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं हिना और आज हम बना रहे हैं chicken bread. इसके लिए हमें चाहिए चिकन। तो चलिए शुरू करते हैं। chicken bread बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे इसकी फिलिंग, क्योंकि जो इसकी डो है ना वो तो हम वही यूज़ करेंगे जो हम पिज़्ज़ा की डो यूज़ करते हैं। और पिज़्ज़ा की डो मैं आपको बहुत दफ़ा बनाना बता चुकी हूँ, उसके लिए एक अलग से वीडियो भी है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो हम डो बनाएंगे उसमें हम यूज़ करेंगे वन टीस्पून ऑयल और उसमें गया है टू टेबलस्पून मक्खन। ऑयल थोड़ा इसलिए ऐड किया ताकि मक्खन जले ना। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक अदद प्याज मीडियम साइज़ की और साथ के साथ हमने चार से पाँच लहसुन के जवे और इसको सौते कर लेंगे। और हमारे पास है ये boiled and shredded chicken 250 gram है हमारे पास। इसको बॉयल करके हमने श्रेड कर लिया था और बॉयल करते हुए चिकन में हमने नमक ऐड किया था। अब हम क्या करेंगे जी, हमारा जो प्याज वाला मिक्सचर था जो सौते हो रहा था उसमें हमने ऐड किया है टू टेबल स्पून ऑफ फ्लोर। अच्छा जी, इसमें फ्लोर उतना ही हम ऐड करेंगे जितने टेबल स्पून हमने मक्खन ऐड किए हैं उतने ही टेबल स्पून हम मैदा ऐड करेंगे और थोड़ी देर इसको पकने देंगे। ये बबलिंग में आके जब पक जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे अपना चिकन और साथ के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी बंद गोभी। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से बंद गोभी स्किप भी कर सकते हैं या इसमें मज़ीद चीज़ें ऐड भी कर सकते हैं, मशरूम ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप इसमें शिमला मिर्च और अपनी पसंद से कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। अब मेरे पास ये चिकन स्टॉक पड़ा हुआ था, थोड़ा सा मैं ये ऐड करूँगी। अगर आपके पास चिकन स्टॉक नहीं है तो आप सिर्फ आधा कप दूध इसमें ऐड करके उससे भी काम चला सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक, वन बाई फोर टी स्पून कुटी लाल मिर्च, वन बाई फोर टी स्पून हम इसमें काली मिर्च का पाउडर और वन बाई फोर टी स्पून ही हम इसमें सफ़ेद मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे। और साथ के साथ हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई फोर टी स्पून ऑरिगानो और मिक्स हर्ब्स। ये सब कुछ हमने ऐड कर दिया और उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा पार्सले ऐड करेंगे और पार्सले आप धनिया भी ऐड कर सकते हैं। अच्छा जी, अब हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और हम एग वॉश बना के अपने पास रख लेंगे। एग वॉश के लिए हमें चाहिए एक अदद अंडे की जर्दी, उसमें आप थोड़ा सा मक्खन भी मिक्स कर सकते हैं। अच्छा जी, अब ये हमारे पास है डो, पिज़्ज़ा की डो जो हम बनाते हैं बिल्कुल सेम उसी तरीके से हमने बनाई है और दो घंटे के लिए इसको छोड़ दिया था। ये प्रूफ हो गई है और प्रूफ होने के बाद हम क्या करेंगे, इसको पैन में से निकालेंगे और एक दफ़ा अच्छा जैसे खुश्क का छिड़कने का हक होता है ना, ऐसे इसके ऊपर खुश्क मैदा छिड़क के इसको अच्छे से एक दफ़ा गूंदेंगे और इसमें से हाफ हमें चाहिए होगी वो हम निकालेंगे और उसको रोलिंग पिन से बेल लेंगे। अच्छे से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा इसका मोटा नहीं हमने रखना टेक्सचर, हमने इसको हाफ इंच जितना रोटी की तरह बेल के इसके अंदर हम ऐड करेंगे अपना मिक्सचर जो हमने रेडी किया हुआ था वो। अगर आप चाहें तो इसकी बेस पे पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं। और उसके बाद मिक्सचर हमने लगा दिया और मिक्सचर लगाने के लिए ये ज़रूरी है कि मिक्सचर आपका रूम टेम्परेचर तक ठंडा हुआ हुआ हो। अगर ज़्यादा ठंडा कर सकते हैं तो बेटर है, क्योंकि अगर गरम गरम ऐड करेंगे तो उससे ये होगा कि हमारी डो के फटने के और मिक्सचर के बाहर निकलने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। अब हम कुछ डायगनल शेप के इस पर कट्स लगाएंगे और अगर आपके पास यूँ पिज़्ज़ा कटर है तो उससे ये डायगनल शेप के जो कट्स हैं वो ज़्यादा परफेक्ट लगते हैं और डो बिल्कुल स्मूथ कटती है। इसको इसी तरह क्रॉस करते हुए हम फ़िश की शेप देंगे और उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, पूरी शेप देने के बाद इसको अपनी एक baking ट्रे में या किसी भी सांचे में थोड़ी देर के लिए रखेंगे। पाँच से दस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ताकि ये प्रूफ हो जाए। प्रूफ होने के बाद हम क्या करेंगे, जो एग वॉश हमने बना के रखी हुई थी वो इसके ऊपर वॉश लगा देंगे। ये मैंने दो तरह की बनाई है, एक शेप मैंने फ़िश वाली बनाई है और एक जो आम बेकरी में यूजुअली हमें pocket pizza या चिकन पॉकेट के नाम से मिलती है, चिकन pocket bread के नाम से जो मिलती है, वो हम उस शेप में बनाएंगे। अगर आप इसके ऊपर चाहें तो कोई भी सब्ज़ी अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं, चीज़ ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं। अब ओवन को हमने 200 से 220 डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट करके इसको 15 से 20 मिनट के लिए बेक कर लिया। chicken bread हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, नए आने वाले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही मज़े मज़े की recipes मिलती रहें। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।